उफान पर हैं दरसल अंतागड कोईली बेडा और पकानजर ब्लाक के गाउं का संपर्क तूट गया है मुख्याले से उफंते नदी नालों पर जोखिम उठाते लोग नजर आ रहे हैं और आपको बता दे कि जोखिम उठाने का कारण के उन्हें यहाँ पर कोई सुविधा नहीं मिल पारी सडक मार्ग पुल पुलिया जैसी जो परिस्थितियां हैं वो इस बात के लिए मजबूर कर रहे हैं कि वो इस तरह से उफंते नदी नालों को पार करें तो ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं कांकेर से सामने आई जहां पर कांकेर में जोखिम उठाते लोग नजराये हैं उफंते नालों को लोग पार कर रहे हैं कांकेर नदी में काकेर में नदी नाले भी उफान पर है ही और ऐसे में लोग रास्ता पार करने के लिए उन नदी नालों के बीट से होकर गुजर रही है जो एक बड़ी और गंभीर चिंता बना हुआ है तरसल बारिश और नदी नालों के उफान पर आजाने के विज़े से एक और गंभीर परिशानी और तस्वीर सामने आई जहां अंतागड में स्कूली बच्चों से भरी हुई एक गाड़ी उफनती नदी को पार करती नजर आई ऐसे में कोई भी बड़ा हाथसा हो सकता था अलगी बच्चों की जान जोकिम में डालने वाले ड्राइवर का इस पर दिमाग चला नहीं या फिर उसने बिचार किया नहीं विवेक का इस्तेमाल किया नहीं ये गंभीर प्रश्चन है चुकि जिस तरह से नदी नाले उफान पर है गाड़ियां बाइक्स के बैजानों की घटनाएं कई सामने आ चुके हैं और इसके बावजूद ये हरकत बच्चों की जान के साथ खिलवार परसल मुंगेली में नाले का पुल ध्रश्चा चार की भेंट चड़ गया पता दें कि पुल के मरमत नहीं हुई और घोरपुरा के रजपुरा के बीच नाले का पुल तूट गया है जान जोखिम में डालकर लोग इस पुल को पार कर रहे हैं जो किसी भी वक्त बड़े हादसे को ने मंतरण दे रहा है और किसी भी वक्त ये हादसा हो सकता है करियाबंदे बारेश से हालात बेहत खराब हो चले हैं और ऐसा ही एक मामला तस्वीर सामने आई जहां उफंती नदी में शव यात्रा निकालने को लोग मजबूर हो गए ग्रामीन एक शव को अंतिम संसकार के लिए ले जा रहे थे और अर्थी लेकर उफंती नदी को पार करते नजर आए ग्रामीन लंबे समय से यहां पर पुल बनाय जाने की मांग कर रहे हैं और पुल की मांग को लेकर कई बार हाइवे भी जाम किया जा चुका है लेकिन कभी सुनवाई नहीं हुई ऐसे में ग्रामीन जान जोख्यम में डालकर उफंती नदी में से शव ले जाने को मजबूर ह ग्रामीन लंबे समय से यहां पर पुल बनाय जाने के लिए जाना कारी देंगे लेकिन सबसे पहले चलते हैं भोपाल जहां शैलेंदर शोहान हमारे सयोगी मौज़ूद है शैलेंदर बारिश लगातार जारी है और आज भी मद्प्रदेश में करीब 23 जिलों को लेकर अलर्ट जारी किया गया 22 से 23 जिलों में अलर्ट का मतलब है कि मौसम बिगड़ने बाला है जी आसिदे के पूरा मद्प्रदेश में बहुती मजबूत मानसून का सिस्टम बना हुआ है बंगाल की खाड़ी से लो प्रेसर एरिया जो बना उसी कारण मद्प्रदेश के सभी 55 जिलों में लगातार बारिश हो रही है खास कर मौसम बाग ने भी 40 जिलों में अलर्ट जारी किया है यहाँ पर अलर्ट के साथ ही एहत्याद बरतने को कहा गया अगर बात की जाए तो बोपाल, जबरपूर, ग्वालियर, चंबल और जितने भी बड़े अंचले उज्जेन हो विदीशा हो यहाँ पर सभी जगा पर लगातार बारिश हो रही है बेत्वा नदी उफान पर है, नर्बदा नदी में भी वेक काफी जादा है उज्जेन में शिपरा नदी में भी काफी जादा तेश प्रवाय तो कहीं न कहीं सभी नदिया भी अब लगातार जल इस्तर के आसपास पहुच रही है जो उच जल इस्तर है तो कहीं न कहीं मदपेस में बार जैसा खत्रा भी मन राया हुआ है उसी को लेकर एहत्यातन सभी HDRF की टीमें सक्री हो चुकी है और प्रसासन भी अलेट मोड पर है मोसे भाग ने भी आने वाले 48 घंटे भारी वर्सा की चेटावनी दिये बड़ा अलेट दिया है और उसी के मददे नजर प्रसासन और सरकार भी उपायों में जूटी हुए अगर बात की जाए बोपाल में तो यहाँ पर सुबह से तेज बारिश हो रही है अभी भी लगातार बारिश का दोर जारी है यहाँ का जो बोपाल का बड़ा तालाब है वो अपने जो लेवल है हाई लेवल उस तक पहुँचने में केवल दो फिट पानी बाकी है तो निश्चीती सभी जगा पर बोपाल हो या बाकी आसपास के जितने भी कोलार, कलिया, सोट, डेमो सभी लबालब है और अब एहत्यातन सबसे ज़्यादा चिंता ये सतारी है कि बारिश के और हाला तगर बिगड़ते है तो किस तरह उन पर काबूप काया जाए इसी को लेकर HDRF टीमों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है और सभी अलट मोड पर है तनू के पास चलेंगे राइपूर जहां पर इस वक्त बारिश जो है 36 गड़ में भी अपना पूरा असर दिखा रही है तनू क्या सतिय है मौसम विभा की तरफ से क्या है पूरवा नुमान जे बिल्कुम विए कि 36 गड़ में इन दिनों जो है लगातर बारिश हो रही है और बारिश के चलते कई इलाकों में जो है नदी नाले उफान पर है तो कहीं पर पूल्ड है गया है के अलावा साथ ही कई इलाकों में बारवाले हालात भी जो है वो देखने को मिल रहे है वही मौसम विभा के मुताबिक 36 गड़ में आज भी अच्छी बारिश के जो है वो असार है लोग अपनी जान जोखिम में डालकर नदी नालो को जो है पार कर रहे है और फिलहाल 36 गड़ में मौसम का मिल्जाज यो ही बना रहेगा राजानी रैपूर के में बात करूँ तो राजानी रैपूर में अज सुबा से ही हलके बादल जो है वो चाय हुए और सुबा हलकी बुनदा बांदी का दौर भी जो था वो जारी था इसके बाद कहा जा सकता है कि थोड़े दिर में या शाम तक फिर राजानी रैपूर में भी अच्छी बारिश जो है बारिश से राजानी रैपूर के खारून नदी में भी जो है वाटर लेवल जो है वो बढ़ गया है और इसके साथ ही आसपस के जित्ते भी एरिया में नदी नाले हैं उनमें वाटर लेवल जो है बढ़ गयी है वही ओसले भांक PARC जितनी बारिश होनी थी उससे ज़्यादा बारिश असवार जो है वो हुई है इसके साथ ही पिछले साल की तुलना में 6% ज़्यादा बारिश होनी की संभावना भी मौसम भागने ज़ता ही है फिलहाल मौसम जो है वो सुहाना बना हुआ है इसके साथ ही पहले मांसून के रफ बारिश अभी भी हो रही है। नर्मदा के जलिस्तर की बात की जाए तो 945 फिट पर इस समय नर्मदा का जलिस्तर है और तबा 1151 फिट के गवर्निंग लेवल पर मेंटेन किया जा रहा है। बारिश की बात की जाए तो फिलहाल रिम जिम बारिश जो है वो लगातार जारी है और आगामी दिनों में भी इसी प्रकार की बारिश होने का अनमान मौसम विभाद द्वारा जारी किया गया है। यदि शहर की बात की जाए तो जो निचले इलाज़ के हैं वहाँ पर लगातार जल भराव की समस्याएं बन रही हैं और लोग जो है बारिश से प्रभावित जन जीवन जो है वो प्रभावित हो चुका है बुरी तरह से। बिल्कुल और अभी इस्थती गरियावंद में कैसी है चलेंगे इमरान के पास हमारे से होगी इमरान इस वक्त हमारे साथ जुड़ गया है इमरान मौसम लगातार अपना असर दिखा रहा है और आपके आसपास भी जो तस्वीरे दिख रही है थोड़ी बहुत उससे अंद पर हैं और अब लगातार बारिश होने से कई तरह की समस्याएं भी देखने को मिली गरिया बनके मैनपूर कला में आमने देगा कि किस तरह घ्रामिर जो है अर्थी को उफंती नदी में पार करते दिखे और समसान घाट ले जाना पड़ा उनको क्यूंकि जादा बारिश होन की बात को लेकर और वहीं अगर बात करें तो कई इलाखों में बाड़ा आने के वज़े से नदी नाले उफार पर है तो इसकुली बच्चे भी अपनी जान जोक्तिम में डालकर नदी को पार करते हैं जिला प्रशासन एतिहात के तोर पर तमाम इलाखों में लड़ तो जार किसानों के अगर बात करें तो कि सानों के लिए रहात कि बात है क्लियुक्ति कि किसानी कारे शुरू बूंत कई बारिष नह 피 Mysterium के लेकिन और लगया टूपानिक के लोग यह रही मसीबत बन मुद्ट कर भी बरस रही है और लगातार बारिस होने के वज़े से जो तापान में वो गिरावाट आई कुई कुछ बीन पहले उमस से लोगों को राहत तो मिली है लेकिन कई लोगों को मजबूर होना पड़ गया नदी को पार करने के लिए क्योंकि उनके गाओं आने जाने के लिए जो नदी है वहाँ फुल नहीं बना है तो तमाम तरह की समस्याएं इस बारिस में देखनों को मिल रही है और लगातार आशित इस छेतर में बारिस हो रहा है और नदी नालो का चल इस तर लगातार बढ़ते जा रहा है प्रशासन को चाहिए कि लोगों को जादा से जादा जागरू करें जिला कलेक्टर ने भी अपिल किया है बहुत उसका इलाकों से ऐसे हरान कर देने वाली तस्वीरे सामने आ रहा है जी आशित रूप से इमरान रगबिक सभी जगए ये सित्तिय कमोबिश बहुत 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 शुक्र लिया है जिए्ट